Gurukul की इस व्याख्यानमाला में आप सब लोगों का स्वागत है। मैं doctor Pankaj Kumar Mishra, associate professor, Saint Stephen's College, Sanskrit विभाग से एक बार फिर से उपस्थित हूं यहां और अपनी जो श्रृंखला चल रही है उसी पर व्याख्यान को आगे बढ़ाने के लिए। अपना व्याख्यान का विषय है Sanskrit लिंग्विस्टिक्स और जिसका उपविषय है संस्कृत भाषा की विशेषताएं। <clears throat> मित्रों, इससे पूर्व हमने ईरानी भाषा के साथ Sanskrit के संबंध को देखा था, अवेस्ता के साथ Sanskrit के संबंध को देखा था और उसी श्रृंखला में आगे बढ़ते हुए वैदिक Sanskrit की विशेषता की ओर लेकर के चले थे। यद्यपि यह एक सामान्य अवधारणा है, सामान्य अवधारणा क्या कहें, भाषा वैज्ञानिक अवधारणा है, जिसमें कि Sanskrit की दो विधाओं की चर्चा होती है और जिसे वैदिक Sanskrit और लौकिक Sanskrit नाम दे दिया गया है। लेकिन एक जो अपना ट्रेडिशनल व्यू है, जो एक पारंपरिक मत है, ये संस्कृत भाषा में इस प्रकार का कोई विरोध देखने का प्रयास नहीं करता। अर्थात Sanskrit सतत प्रवहणशीला भाषा रही है, जिनमें कि भेदोपभेद हम न करें, ये एक नई परंपरा चिंतन की चल रही है। लेकिन चूंकि हम भाषा वैज्ञानिक दृष्टि से इसका अध्ययन कर रहे हैं और भाषा वैज्ञानिक दृष्टि यह होती है कि जिसमें कि भाषाओं में प्राप्त होने वाले अंतर को आसानी से समझ ले, लेती है यह दृष्टि, और यही कारण है कि एक भाषा दूसरी भाषा से भिन्न है या अपनी ही भाषा में हम क्या वेरिएशंस देखते हैं, क्या परिवर्तन देखते हैं। तदनुसार संस्कृत भाषा वैज्ञानिकों के मध्य जो प्राप्त होने वाली Sanskrit की विशेषता है उनको हम जानने की कोशिश कर रहे हैं। हम आप जैसा सभी जानते हैं कि Sanskrit एक भाषा मात्र नहीं है, Sanskrit एक जीवन है, Sanskrit एक यात्रा है, Sanskrit एक संस्कृति है, Sanskrit हमारा अभिज्ञान है। और भारत में रहने वाले को जब हम भारतीय शब्द अभिहित करते हैं तो उस भारतीयता की व्याख्या करने वाली यदि कोई भाषा है तो वो संस्कृत भाषा है। और यही कारण है कि इनको इनके लिए अलग अलग विषय, अलग अलग इनके चिंतन प्राप्त होते रहते हैं। इनको इसको लैंग्वेज ऑफ एनलाइटनमेंट कहा जाता है। मतलब एक कह सकते हैं कि पूरी तरह से एक अखंड ज्योति हम जिस भाषा से प्राप्त करते हैं, एक प्रकाश पुंज के रूप में यह संस्कृत भाषा है। और तभी महात्मा गांधी गांधी के उस अमर वचन को कौन भूल सकता है जब महात्मा गांधी कहते हैं कि without the study of Sanskrit one can not become a true Indian and a true learned man. यानी संस्कृत के अध्ययन के बिना एक सच्चा भारतीय नहीं बना जा सकता, एक सच्चा व्यक्तित्व हम अपना नहीं प्रस्तुत कर सकते। तो यह संस्कृत भाषा का महत्व है, इंपॉर्टेंस है। और तब जब जब किसी भाषा के विषय में इतनी विशाल, इतनी गहन चिंतन अगर प्रकट हो रहा हो तो यह आवश्यक हो जाता है कि आखिर वो भाषा क्या है, कैसी है। तदनुसार <clears throat> हमने पूरे जो जितने भी वैश्विक भाषा है, जितने भी विश्व की भाषाएं हैं, उन भाषाओं का वर्गीकरण किया। उस वर्गीकरण के माध्यम से हमने इंडो यूरोपियन, जिसको भारोपीय भाषा परिवार है, हमने उसकी चर्चा की और उसी भारोपीय भाषा परिवार का एक अंगभूत है भारतीय आर्य भाषा। अगर भारतीय आर्य भाषा का हम विश्लेषण करें तो तदनुसार समय के विभाजन के आधार पर हम इसे तीन भागों में बांटते हैं, जिसमें पहला भाग है प्राचीन भारतीय आर्य भाषा, जिसे वैदिक संस्कृत हम कहते हैं, और इसके समय को 500 BCE, दूसरे शब्दों में ईसवी पूर्व 500 हम वर्ष लेते हैं, जिसे कि भारतीय आर्य भाषा का काल कहा जाता है। मित्रों, एक बार पुनः जान ले कि यह कोई हमारी और आपकी ओर से किया जाने वाला विभाजन नहीं है। यह भाषा वैज्ञानिकों में, जो हम पारंपरिक विश्वविद्यालयों में जिस तरह परंपरा रूप में भाषाओं का विश्लेषण प्राप्त करते हैं, उस विश्लेषण के अंतर्गत यह भाषाओं का वर्गीकरण है, जिसमें भारतीय आर्य भाषा का काल 500 BCE तक सिद्ध किया जाता है। तदनुसार मध्यकालीन भारतीय आर्य भाषा हम कहते हैं, और ये मध्यकालीन आर्य भाषा आप कहें ये 500 BCE से 1000 BCE तक है। दूसरे शब्दों में 500 ईस्वी पूर्व से लेकर के 1000 ईस्वी तक हम इसे प्राप्त करते हैं। अब ये 1000 ईस्वी तक जिसके जिसको कि आधुनिक रूप से अगर आप ऐतिहासिक दृष्टि से कहते हैं तो प्राचीन काल से लेकर के मध्यकाल तक की जो एक यात्रा है वह मध्यकालीन भारतीय आर्य भाषा में देखते हैं। लेकिन यह मध्य युग की भाषा नहीं कहलाएगी। क्यों? क्योंकि जब हम भारतीय इतिहास की विवेचना करते हैं तो 1000 CE तक हम उसमें भारतीय इतिहास के प्राचीन भारत का अध्ययन करते हैं, तो इसीलिए इस रूप में यह प्राचीन भाषा के रूप में। और तदनुसार जब हम देखते हैं कि 1000 CE के बाद, 1000 ईस्वी के बाद कई सारी भारतीय भाषाओं का अभ्युदय है, कई सारी भारतीय भाषाओं का विकास है, और वो विकास के साथ साथ हम आज तक उन भाषाओं के साथ अपनी यात्रा आगे बढ़ा रहे हैं, इसलिए इसे हम आधुनिक भारतीय आर्य भाषा नाम देते हैं, जिसमें कि हम हिंदी आदि जितनी भी आधुनिक भाषा प्रचलित है उसकी चर्चा करते हैं। तदनुसार अगर हम भाषाओं के विश्लेषण के रूप में देखें और हमने आपके सामने जो प्राचीन भारतीय जो आर्य भाषा है इनका चिंतन किया था और उसमें हमने जानने की कोशिश की थी। और अगर आप देखें कि जो दो वैदिक में और लौकिक संस्कृत में अगर भेद को लाने की कोशिश करें, कुछ एक अंतर जानने की कोशिश करें, तो देखेंगे कि Sanskrit में जो ध्वनियाँ हैं वह वैदिक Sanskrit में बावन ध्वनियाँ हैं। अब ये ध्वनियों से तात्पर्य क्या है? ध्वनियों से तात्पर्य सामान्य यहाँ पर यही है कि हमारे और मुख से निकलने वाले जो शब्दाकृति है, जो वर्णाकृति है, वर्ण की जो आकृति है, हम उसको ध्वनि कह रहे हैं। अब एक नई बात आ गई कि आकृति क्या है। हम आप जब बोलते हैं क, तो मुंह, मुख विवर, जो मुख छिद्र है, हमारा कंठ, हमारे मसल्स की जो गतिविधियाँ हैं, एक भिन्न प्रकार की गतिविधि बनती है। और जब हम कहते हैं प, तो ये एक भिन्न प्रकार की गतिविधि होती है। तो इन ध्वनियों के उच्चारण में जो हमारी मुखाकृति है, इसीलिए हमने कहा वर्णाकृति, अर्थात किस जब वर्ण हमारा निकलता है तो उस प्रकार हमारे वाक्य यंत्रों की आकृति क्या होती है। तो ऐसी जो वर्णाकृति कहेंगे, ऐसी जो ध्वनियाँ हैं, वो बावन प्रकार की ध्वनियाँ हैं वैदिक Sanskrit में। लेकिन लौकिक Sanskrit में यही ध्वनि जो है वो 48 प्रकार की मानी गई, मानी गई नहीं, 48 प्रकार की प्राप्त होती हैं यह ध्वनियाँ। कैसे? <clears throat> तो चार स्पष्ट ध्वनियाँ हैं वो आज विलुप्त है Sanskrit में, जिसमें ड़, ड़ह, जिह्वा मूलीय और उपध्मानीय। अब यूँ देखें कि ये जिह्वा मूलीय जो कि जिह्वा के मूल से और कंठ यहाँ से आकर के अगर आप कहें जो जिह्वा की जड़ है वहाँ से भाषा ये ध्वनि निकलती होगी, और दूसरा है उपध्मानीय जो कि ओष्ठ से एक भिन्न प्रकार की ध्वनि निकलती होगी। और ड़ और ड़ह कई बार इसके ऊपर चर्चा हुई है हमारी आपकी, जिसमें कि हमने स्पष्ट कहा है कि Sanskrit में यह ध्वनि प्राप्त नहीं होती है, लेकिन जो ड़ ध्वनि है यह आपको मराठी भाषा में आज भी है, शायद गुजराती भाषा में यह ध्वनि आज भी उपलब्ध है। लेकिन चूँकि लौकिक Sanskrit में यह ध्वनियाँ नहीं पाई जाती, ये ध्वनियाँ नहीं पाई जाती, इसलिए चार ध्वनि अगर वैदिक ध्वनि में से निकाल लेते हैं तो 48 ध्वनियाँ बच जाती हैं और तदनुसार लौकिक Sanskrit में यह 48 ध्वनियाँ हैं। इसी प्रकार <clears throat> अब देखिए क्या क्या इन ध्वनियों में किस प्रकार परिवर्तन आ गए। लेखन में वह उपलब्ध है, लिपि में वह ध्वनि उपलब्ध है, लेकिन हमारे मुख विवर से, हमारे जो जो उच्चारण तंत्र से जो निकलने वाली ये ध्वनियाँ हैं, ये ध्वनियाँ प्रायशः अपने स्वरूप को परिवर्तित कर चुकी हैं। जैसे उदाहरण के लिए लीजिए कि वैदिक में जो हम री, री एवं री, ये तीन ध्वनियाँ हैं, री ऋषि वाला और री जो क्री बिखेरने वाली धातु है उसमें क्री जो डबल नीचे री की मात्रा लगाते हैं वो री, और ली जिसे कि हम लोग लाकृति और तवलकार जैसे शब्दों का निर्माण करते हैं, ये तीनों ध्वनियाँ जो है इनकी स्वरता नष्ट हो गई है। कैसे स्वरता नष्ट हो गई है स्पष्ट है आपके सामने में। हम जिसे आज ऋषि यानी उत्तर भारत में जिसे ऋषि कहते हैं, वही अगर आप नीचे की ओर चले जाते हैं तो वहाँ पे वो रू हो जाता है, ऋषि आदि ऐसे उच्चारण होते हैं। तो यहाँ पर एक ही ध्वनि को लेकर के समकालीन जगत में दो भिन्न उच्चारण है। अब यहाँ पर आज भी यह विवाद का विषय है कि कौन सा सही है, लेकिन अगर हम आ, देखें वर्तमान रूप में तो ये तीनों प्रकार की ध्वनियाँ जो है वो अपने उच्चारण को पूरी तरह से जो है उनकी जो स्वरता है उनकी नष्ट हो चुकी है। और उच्चारण में जहां री है उसको हम र की तरह ट्रीट करते हैं और जो री है उसको ल की तरह ट्रीट करते हैं। ये हमारे व्यवहार में आ चुका है। इसका यह कतई अर्थ नहीं कि जो ओरिजिनल री शब्द है उसमें कोई दोष है। हम उनके सद्यः, हम उनके आवश्यक उच्चारण को नहीं स्पष्ट कर पा रहे हैं, निकाल पा रहे हैं, समझ पा रहे हैं, इसीलिए उच्चारण सौविध्य की दृष्टि से हमने उसे र और ल की प्रकृति में कन्वर्ट कर दिया है। इसी प्रकार दंतोष्ठ्य व है। अब ये व और व ये एक, एक भिन्न प्रकार के उच्चारण है जो आज अंतस्थ व की तरह हम प्रयोग में लाते हैं। इसी प्रकार जो अनु, अनुस्वार है उन, उस अनुस्वार को भी हमने अनुनासिक में कन्वर्ट कर दिया। ध्यान रखेंगे अनुनासिक पांच है, है ना, यमगणनम यामांगणना, लेकिन अब उसको, उस, इसको भी, अनुस्वार को भी हमने उनमें कन्वर्ट कर दिया है। तो यह एक हम देखते हैं कि परिवर्तन है, ध्वनियों में किस प्रकार का परिवर्तन है। इसी प्रकार ऐ एवं औ, अब ये जो ऐ एवं औ है अगर प्रकृति रूप से देखें तो ये दोनों के दोनों जो है ये संयुक्त स्वर है। वृद्धि आप लोग जानते होंगे, वृद्धि राधैच है ना, ए ऐ और औ ये वृद्धि स्वर है जो कि संयुक्त है, लेकिन हम आज इसे मूल स्वर की तरह ट्रीट करते हैं, मूल स्वर की तरह व्यवहार में लाते हैं। तो इस प्रकार वैदिक ध्वनियों के साथ से जो हम संस्कृत ध्वनि में परिवर्तन पाते हैं वह भी कहीं ना कहीं इन दोनों के बीच में एक विभाजक तर्क बन के आता है कि लौकिक और वैदिक संस्कृत में यह यह परिवर्तन हो गया और लौकिक संस्कृत ने एक अपना पृथक स्वरूप बना लिया। अस्तु, हमारा जो मूल विषय है आज वह मध्यकालीन भारतीय आर्य भाषा के ऊपर में दृष्टिपात करेंगे। और तदनुसार मित्रों हम आप सभी जानते हैं कि जो क्लासिकल संस्कृत लैंग्वेज है, जैसे कि या तो लौकिक संस्कृत कहते हैं या लौकिक कहते हैं, और जो आज जब हम संस्कृत कहते हैं कि संस्कृत भाषा, तो उससे जिसका बोध होता है वह लौकिक संस्कृत का बोध होता है। एंड अकॉर्डिंगली ये लौकिक और classical Sanskrit is an absolutely developed form of Vedic Sanskrit. यह विशुद्ध रूप से वैदिक संस्कृत का एक विकसित स्वरूप है। Classical Sanskrit is often called only Sanskrit. जैसा कि हमने कहा कि ये जो लौकिक संस्कृत है हम इसे आज केवल संस्कृत कह के बुलाते हैं। The variety and diversity which was found in Vedic Sanskrit became very little in Sanskrit. अब क्या है कि जो विविधताएं हैं और जो विषमताएं हैं वो जो वैदिक संस्कृत की थी वो लौकिक संस्कृत में नहीं देखी जाती। हमने कई सारे देखे थे, जो वैदिक संस्कृत के जो प्रयोग थे हमने कई प्रकार से उस प्रयोग को देखा। जो प्रयोग, वो जो, जो वेरिएशन है, वो जो डाइवर्सिटी है, वो जो वेराइटी है, हम उसको अब लौकिक संस्कृत में नहीं पाते, क्योंकि लौकिक संस्कृत जो है उसको एक पूरी प्रकार से हम एक परिधि के अंतर्गत ले आए हैं। The influence of Panini's grammar became very strong, which is the main characteristic of classical Sanskrit. जो पाणिनि के व्याकरण का जो प्रभाव है वो इतना अधिक हमारे ऊपर आ गया कि हम उससे अब डिग नहीं पाते, डिग नहीं रहे। और इसलिए क्लासिक Sanskrit जो है, क्लासिकल Sanskrit है, मैं बार बार कहता हूं, इसमें किसी भी प्रकार का प्रतिरोध नहीं होना चाहिए, विरोध नहीं होना चाहिए कि यह because of Panini यह जो भाषा है वो अनचेंजेबल है। विश्व के किसी भी क्षेत्र में जाएंगे, संस्कृत भाषा में किसी भी प्रकार का परिवर्तन नहीं देखेंगे। And the exception became few in number. इसमें अपवाद जो है लौकिक Sanskrit में बहुत कम पाएंगे, जबकि वैदिक Sanskrit में अपवाद ही सामान्य नियम से कहीं ज्यादा अपवाद है। And based on rules some of the important characteristic of classical Sanskrit जो है वो हम आगे देखेंगे। जो कुछ जो विशिष्ट जो Sanskrit की जो विशेषताएं हैं वो हम अभी आगे चर्चा करेंगे। लेकिन मित्रों, जो ये अष्टाध्यायी है, हम आप सभी जानते हैं कि पाणिनि ने अपनी इस अष्टाध्यायी की रचना के बाद एक भाषा के सौंदर्य, भाषा के वेरिएशन, भाषा भाषा की जो विविधता है उन पे हम कह सकते हैं कि एक प्रकार का इन्होंने अंकुश लगाया, जिसके कारण आज भी Sanskrit में किसी भी प्रकार का दोष हम नहीं पाते। पुनः ये पाणिनि और पाणिनि की आप देखेंगे कि एक प्राचीन पांडुलिपि है, मैन्युस्क्रिप्ट है, पाणिनि की नहीं बल्कि अष्टाध्यायी की ये मैन्युस्क्रिप्ट है जिसे आप पाएंगे, जिसके कारण हम कहते हैं। और पाणिनि ने जो संस्कृत व्याकरण को अनुशासित किया, आश्चर्य लगेगा कि कोई इतना भी जीनियस हो सकता है जो चौदह सूत्रों के माध्यम से पूरे संस्कृत भाषा को निगडित कर देता है और उस भाषा की जो शुद्धता को हमारे सामने स्थापित कर देता है। और तदनुसार आप लोग जानते हैं ये जो माहेश्वर सूत्र है कि अ इ उन रिल रिक ए ओंग ए औच ह य वरट लन यम गण नम झ भय घड़ दश जब गड़ दश खफ छठत चट तव कपय शस शर हल। चौदह सूत्र है। अ इ उन रिल रिक ए ओंग ऐ औच ह य वरट लन यम गण नम झभय घड़ धश जब गड़ दश खफ छठत चट तव कपय शश सर हल। इसके विषय में भी बड़ी हमारे यहाँ जो भी अच्छे कार्य हुए हैं उन सारे कार्यों के नेपथ्य में हम ईश्वर को आवश्यक रूप से रखते हैं। और तदनुसार इसका भी संबंध जोड़ा गया कि ये भगवान शिव के डमरू से ये स्वर निकले और वही हमारी आकर के हमारे यहाँ माहेश्वर सूत्र कहा, जिसका विकसित रूप, जिसी जिसका प्यूरिफाइड फॉर्म हम हिंदी में वर्णमाला आदि के रूप में देखते हैं, जहां और स्वर वर्ण आदि के रूप में देखते हैं, और व्यंजन वर्ण जो है विभाजन विश्लेषण ये बात की है।
और ये जो बड़ा सुंदर कथन है कि नृत्तावसाने नटराज राजो ननाद ढक्काम नव पंचवारम उद्धर्तु कामः सनकादि सिद्धान एतद विमर्शे शिवसूत्र जालम। ये जो शिवसूत्र का जो एक पूरा का पूरा एक समूह जो हमारे सामने एक जाल स्पष्ट किया, वो भगवान शिव के डमरू से उत्पन्न होने वाली यह भाषा, इस भाषा के वर्ण है। तो इसलिए भी हम मानते हैं कि इस भाषा की जो वैज्ञानिकता है, और वैज्ञानिकता वो इस कारण से नहीं है, बल्कि इस भाषा की वैज्ञानिकता के पीछे भी एक डिवाइन पावर है, और तभी के कारण जो है इसे लैंग्वेज ऑफ एनलाइटनमेंट हम कहते हैं। मित्रों, अगर आप देखें कि पाणिनि के व्याकरण से हम चेंजेस क्या पाते हैं, जो विकास है उसमें चेंजेस क्या पाते हैं, कई सारे ग्रंथों की रचना हुई जिसमें प्रारंभिक रूप में, मूल रूप में सोर्स टेक्स्ट, जिसको कि हम उपजीव्य काव्य कहते हैं या स्रोत ग्रंथ कहते हैं। और ये स्रोत ग्रंथ या उपजीव्य काव्य जब हमने कहा तो मेरा यहां पर स्पेशली जो फोकस है वो रामायण, महाभारत और पुराण से है। इन तीनों से हमें इसके फोकस को देखना है, इसको हम फोकस करते हैं। उसके बाद एक अलग विधा आई जिसमें कमेंट्रीज हैं। कमेंट्रीज का तात्पर्य क्या है कि ऐसे दुरूह विषय जो कि आम व्यक्ति की समझ से परे हो, तो उस दुरूह विषय को अत्यंत सहजता के साथ लोगों के सामने प्रस्तुत करने की एक विधा चली जिसे भाष्य और टीका परंपरा कही गई। आप लोगों ने नाम सुना होगा कालिदास के ऊपर मल्लीनाथ की टीका, और आप लोगों ने नाम सुना होगा ब्रह्मसूत्र के ऊपर में शंकराचार्य का भाष्य। और यही नहीं, इसके बाद आप न्याय सूत्र के ऊपर में वात्स्यायन भाष्य पाते हैं। यद्यपि एक, एक प्रकार से एक विवाद है कि प्रशस्त पाद भाष्य को हम भाष्य माने या स्वतंत्र ग्रंथ है, लेकिन एक सामान्य परंपरा में उसे वैशेषिक सूत्र का भाष्य मान ला जा, लिया जाता है। योग सूत्र के ऊपर में आपने नाम सुना होगा व्यास भाष्य। तो इस प्रकार सूत्र ग्रंथों की व्याख्या के लिए भाष्य परंपरा चली और साहित्य को सुलझाने के लिए साहित्य का शब्दावली, साहित्य जो कथ्य है और तथ्य है उनको हमारे सामने प्रस्तुत करने के लिए जो प्रक्रिया चली वह टीकाएं कहलाई। तो ऐसे जो विषय हैं वो कमेंट्रीज की श्रेणी में हैं। ऑल टाइप्स ऑफ शास्त्राज हैं, आप देख लीजिए जो शास्त्र कई बार चर्चा हुई है, चाहे वो दर्शन शास्त्र हो, साहित्य शास्त्र हो, छंद शास्त्र हो, राजनीति शास्त्र हो, काम शास्त्र हो, ऐसे कई भी। और क्या तकनीकी ग्रंथ जो जितने भी, चाहे वो मैथमेटिक्स हो, चाहे फिजिक्स हो, चाहे केमिस्ट्री हो, समकालीन, ध्यान रखेंगे आज के फिजिक्स की बात नहीं, यानी जब तक हमारी ये परंपरा रही उस परंपरा तक भी तक का भी तो विज्ञान होगा ना। उस समय भी लोग तो विज्ञान की पढ़ाई कर रहे हैं, उस समय भी लोग तो विज्ञान को जान रहे हैं। जो इतनी प्रकार के जो आयुर्वेद की औषधियां बन रही है वो कैसे बनेंगी?
विभिन्न रसा रसायनों के मिश्रण से ही तो उस समय भी हमारी औषधियां बनती थी। एक सामान्य देखिए कि अगर महाकवि बाणभट्ट अपने शुकनासोपदेश में, कादंबरी में अगर यह कहता है कि अनंजन वर्ति साध्य मैश्वर्य तिमिरांधत्वम, तो वो जो अंजन बन रहा है, वो अंजन तो सेपरेट कोई है नहीं कि पेड़ का तो फल नहीं है, तोड़ लिया और लगा लिया, यानी काजल का निर्माण हो रहा है बाणभट्टकालीन समाज में, तो उस काजल के निर्माण में क्या क्या चीजें मिलाए जा रहे होंगे। तो इस प्रकार से ये भी हमारे पास आयुर्वेदादि जो शास्त्र है, जो कि चिकित्सा शास्त्र है, ऐसे सारे शास्त्रीय ग्रंथ आए। सुश्रुत संहिता की चर्चा आदि की चर्चा पहले कर ही चुके हैं। और एक और भिन्न प्रकार है जिसमें हम क्लासिकल लिटरेचर की बात करते हैं कि अब उसके काल की दृष्टि से आप कहां भी रखें, लेकिन चाहे वो अश्वघोष हो, भास हो, कालिदास हो, भारवी हो, भवभूति हो, विशाखदत्त हो, शूद्रक हो, आदि अन्य जैसे भी ऐसे परवर्ती चले आते गए, जयदेव हो, और आधुनिक परंपरा है। तो इस प्रकार से यह एक अन्य विधा निकली जो कि क्लासिकल लिटरेचर है। और सविशेष यह ध्यान रखना है कि पाणिनि व्याकरण का इन सारे के सारे जो सारी जो प्रस्तुति है, एक्सेप्ट उपजीव्य टेक्स्ट, हम सब पर प्रभाव देखते हैं। और कहीं कहीं जो संस्कृत भाषा के के संदर्भ में देखें कि यह भाषा अगर हमसे दूर होती गई है तो ये कहीं ना कहीं हमारा साहित्य का वर्चस्व, जो साहित्यिक शब्दावली सामासिक प्रयोग इतने होने लगे कि वो आम भाषा से, आम व्यक्ति से जो एक दूरी कदाचित उससे भी बनी है। लेकिन इसका यह अर्थ नहीं कि Sanskrit ने अपनी मौलिकता का परित्याग किया, इसका यह अर्थ नहीं कि पाणिनि का जो व्याकरण है वह आ, आ, आप कह सकते हैं कि वो रिलेवेंट रिलेवेंसी जो है वो रिलेवेंस नहीं उसका रह गया, यह कहना गलत होगा, क्योंकि आज भी हम पाणिनि से बाहर Sanskrit को देख नहीं रहे, ना देख सकते हैं और ना ही देखना चाहिए, क्योंकि जैसे ही कोई भाषा व्याकरण से विरहित तो होती है तो उस भाषा के पतन जो है वो शीघ्र ही दृष्टिगत होने लगते हैं, और ऐसी कई भाषाएं हैं जो भाषा अपने को कंटिन्यू नहीं कर सकी। अस्तु, तो ये आपके सामने हमारे उपजीव्य ग्रंथ हैं, चाहे वो रामायण हो, महाभारत हो आदि, ये सारे के सारे हमारे ग्रंथ हैं। अब आते हैं लौकिक Sanskrit के उस विशेषता को जानने की कोशिश करते हैं, लौकिक Sanskrit के उस मौलिकता को समझने की कोशिश करते हैं, जहां पर हमने पहले भी चर्चा की कि इसमें अल्प अपवाद है। जब ये कहते हैं अल्प अपवाद, तो तुरंत एक प्रश्न उत्पन्न होता है कि इसका मतलब तो यह है कि कहीं अधिक अपवाद प्राप्त होते होंगे। यस, जब वैदिक Sanskrit का हम विश्लेषण करते हैं तो वहां पर अपवाद कदाचित अधिक है लौकिक Sanskrit की अपेक्षा। यहां पे अपवाद कम हो गए। अब देखिए ये अपवाद क्या है। अपवाद जब आप पढ़ते होंगे पाणिनि के सूत्र ही तो कई सारे ऐसे सूत्र आते होंगे जो सामान्य नियम में आकर के एक नया नियम को ऐड कर देता था, चाहे वो कात्यायन आदि के द्वारा, वार्तिक आदि के द्वारा स्पष्ट किया गया हो। हम ये भी कह सकते हैं कि अपवाद उन उन विषयों को आगे बढ़ाने के लिए होता है। और अपवाद कई बार है, सामान्य नियम बनते हैं कि आकारांत शब्द स्त्रीलिंग होते हैं, अपवाद दारा। तो इस प्रकार से ये सारी चीजें हमारे यहाँ चलती है। अल्प अपवाद है इसमें। शब्द रूप और क्रिया रूप में विविधता समाप्त हो गई। मित्रों, जब हम वैदिक Sanskrit को देखते हैं तो उसमें जनाह, जनासह आदि ऐसे प्रकार और एक ही क्रिया आदि धातु है, उनके कई फॉर्म पाए जाते हैं। हमारे यहाँ इस प्रकार की विविधता समाप्त हो गई, लेकिन हां, हमारे यहाँ इस विविधता को दर्शाने के लिए दो फॉर्म बने और वो है परस्मय पद और आत्मनेपद। लेकिन अगर आत्मनेपद भी अगर लभते, लभेते, लभंते कहता है तो वहां पर लभते का लभती रूप नहीं बनेगा, ये चीज ध्यान रखना, या, या लभती रूप नहीं बनेगा। वो लभते है तो लभते है, उसका कोई दूसरा रूप नहीं मिलेगा। इसलिए यहां पर क्रिया रूप हो या शब्द रूप हो, इसमें पूरी प्रकार किसी प्रकार की विविधता हमें नहीं रह गई। संधि जो है वो अनुशासित संधि हो गई, अर्थात हम जब वाक्य निर्माण करते हैं, जब हम क्रिया निर्माण करते हैं तो वह संधि आवश्यक हो जाता है। ठीक है, बोलचाल की भाषा में हम रामः गृहम गच्छति कहते हैं या रामम गृहात आगच्छति कहते हैं, लेकिन लेखन में कम से कम इतना जरूर अब आने आना शुरू है, लिखा जाता है कि रामो गृहाद आगच्छति, दागच्छति, गृहात आगच्छति नहीं, गृहादागच्छति। तो इस प्रकार से संधि अनुशासित हो गई, लेकिन वो लेखन मात्र में, बोलचाल में हम इस प्रकार अनुशासित संधि से नहीं बोलते। बोलचाल की भाषा में हम संधि का प्रयोग ना करें तो भी ज्यादा उचित होगा। वही उचित है कि बोलचाल में संधि का प्रयोग कम करें। हमने देखा कि लंबे लंबे समास की परंपरा चल पड़ी, लंबे लंबे समास आने लगे और भाषा इन नियमों के कारण पूरी तरह से नियमबद्ध हो गई। जैसे अगर आप हिंदी के रूप को देखें तो मैं जाता हूं भी चलता है और हम जाते हैं भी चलता है, या अलग अलग क्षेत्रों में जाएं तो तदनुसार वे अपनी हिंदी की प्रकृति को अपनी बोलचाल में गढ़ लेते हैं, मढ़ लेते हैं। लेकिन पता नहीं क्यों संस्कृत भाषा को, लौकिक Sanskrit को यह स्वतंत्रता आज तक नहीं मिल सकी। हमने भी कई जगह बार बार इस चीज को प्रस्तावित करने की कोशिश की कि कम से कम द्विवचन और आत्मनेपद के रूपों के लिए वो रिजिडिटी ना रखें कि हम द्विवचन प्रयोग करें ही, क्योंकि इससे क्या होता है कि भाषा में एक सारल्य का बोध होता है, एक सरलता आती है। कम से कम बोलचाल में तो उसे जरूर ही प्रकट करें। तो इसलिए उस नियमबद्धता में कुछ शिथिलता की आवश्यकता है, तभी जो संस्कृत भाषा की गति है वो उच्छल जलधि तरंगवत सतत सतत और सदैव प्रवहनशीला रहेगी।
तो इस प्रकार से ये अगर आप सारे भाषा की समग्रता को देखें तो ये लौकिक Sanskrit के एक जो प्रारंभिक स्वरूप है, उस प्रारंभिक स्वरूप को हमने जाना, प्रारंभिक स्वरूप को हमने पाया। जो खास करके जो लिखे जाने वाले 600 ईस्वी के बाद जो लिखा जाने वाला साहित्य है, उस साहित्य ने हम ये जरूर कह सकते हैं कि जो बोलचाल के Sanskrit हैं, उस बोलचाल की संस्कृत भाषा को कहीं ना कहीं एक, एक उसकी गति को शिथिल की है। क्योंकि जहां बाणभट्ट या जहां पे भारवी माघ या श्री हर्ष जैसे कवि श्लेष परक काव्य लिखना प्रारंभ करते हैं, लंबे लंबे समासों से संबद्ध काव्य लिखना प्रारंभ करते हैं, तो जो आम जन हैं, जो साधारण जन हैं, उनके लिए वह दुरूह होता चला गया। और देखिए, आज भी यह माना जाता है कि अगर आप साहित्य के कवि हैं, अगर आप साहित्य की रचना करते हैं, तो आप महाविद्वान हैं, आप भयंकर विद्वान हैं, बहुत बड़े विद्वान हैं। लेकिन वही Sanskrit के अन्य विधा के कितने भी बड़े पारंगत क्यों ना हो जाए, उनके ऊपर विद्वानों का वह छाप जो है, विद्वानों की छाप नहीं लगती। प्राचीन काल में भी, मध्यकाल में भी यह परंपरा देखी गई, क्योंकि जिस प्रकार हम कालिदास या भारवी या बाणभट्ट या श्रीहर्ष या माघ के विषयों का आलोडन, आलोचन और विश्लेषण करते हैं, उस प्रकार की चर्चा हम मंडन मिश्र, शंकराचार्य या अन्य दार्शनिकों के ऊपर में नहीं करते। उसके पीछे कारण क्या है कि साहित्य सबकी रुचि के मार्ग को प्रशस्त करता है, लेकिन जो शास्त्र है वो कुछ खास प्रकार के लोगों के की रुचि को ही आनंदित करता है। तो इस प्रकार से मित्रों, हम अब आगे इसके बाद की जो श्रृंखला है उसमें हम लोग लौकिक Sanskrit की जो एकदम पूरी तरह से जो व्याकरण निष्ठ विशेषता है, एक एक प्रकृति को देखते हुए उस प्रकृति को जानेंगे। आप लोगों ने ध्यान से सुना, आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।